Friend, welcome to my channel. और आज हम बात करेंगे Meningitis के बारे में। तो सबसे पहले हम देखेंगे Meningitis का definition. An inflammation of meninges, outer covering membrane of the brain and spinal cord. मतलब जो मेनिंजिस होती है, जो कि हमारे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड की आउटर कवरिंग मेम्ब्रेन है, उसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, उस कंडीशन को हम Meningitis बोलते हैं। और हम देखेंगे Meningitis के causes. Meningococcal Neisseria, Mycobacterium tuberculosis, Haemophilus influenza, pneumococcal pneumonia, Staphylococcus, Salmonella, middle ear infection. इसकी वजह से इसलिए हो सकता है क्योंकि जो मिडिल ईयर इन्फेक्शन है वो मिडिल ईयर का कनेक्शन हमारे ब्रेन से होता है। और हेड इंजरी, हेड इंजरी मतलब जैसे कि अगर हमें किसी ऑब्जेक्ट से हेड इंजरी होती है, जैसे कि वो इन्फेक्टेड था तो उसकी वजह से हमें हो सकता है। सेरेब्रल एब्सिस मतलब हमारे जो, हमारा जो ब्रेन है उसमें अगर पस का कलेक्शन हुआ है तो उसकी वजह से इन्फेक्शन हो सकता है। Droplet infection from nasopharynx and sinus mastoid. और अब हम देखेंगे risk factor. Age, children younger than five year, जो बच्चे पाँच साल से छोटे होते हैं उनमें ये इन्फेक्शन होने के चांसेस जो है ज़्यादा होते हैं। यूज ऑफ इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग, अगर हम कोई भी मतलब इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग यूज़ कर रहे हैं जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को सप्रेस कर रहा है, उसकी वजह से हो सकता है। क्रोनिक माल न्यूट्रिशन, क्रोनिक माल न्यूट्रिशन में भी हमें इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। ओवर क्राउडिंग एरिया, अगर हम भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाते हैं तो हमें ये नहीं पता होता है कि किसको कौन सी डिजीज़ है, और अगर हम उनके कांटेक्ट में आएंगे तो हमें इन्फेक्शन हो सकता है। एड्स, एड्स जो कि एक इन्फेक्शियस डिजीज़ है, इसकी वजह से जो है हमारा इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है और हमें इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। सी एस एफ शंट, अगर हम एक इसमें क्या होता है कि एक कैथेटर टाइप का ट्यूब होता है जो हम ब्रेन के अंदर इंसर्ट करते हैं। अगर वो उसमें हम असेप्टिक टेक्निक का यूज़ नहीं कर रहे हैं, सेप्टिक टेक्निक का यूज़ करते हैं तो उसमें जो है इन्फेक्शन हो जाता है ब्रेन में, जिसकी वजह से Meningitis हो सकता है। और देखेंगे डायबिटीज़, डायबिटीज़ में क्या होता है, इसमें भी हमारा जो इम्यून सिस्टम है वीक हो जाता है। Pneumonia, chronic alcoholism, splenectomy. Splenectomy में क्या होता है, स्प्लीन जो होती है इसमें हम रिमूव कर देते हैं तो उस कंडीशन में जो आरबीसी है उसका फिल्ट्रेशन जो है हमारे बॉडी में नहीं हो पाता है। और अब हम देखेंगे pathophysiology of meningitis. Causative organism enter, enter the blood stream, जो कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है हमारे ब्लड स्ट्रीम में इंटर करता है और cross the blood brain barrier, और हमारा जो ब्लड ब्रेन बैरियर है उसको क्रॉस कर जाता है, मीन्स कि B B B, B B B को क्रॉस कर जाता है। Inflammatory reaction in meninges, meninges जो मेनिंजिस लेयर है उसमें इन्फ्लामेटरी रिएक्शन होने लगता है। और inflammation of subarachnoid space and pia mater, और इन्फ्लामेशन जो हमारे सब आर्केनाइड स्पेस और पायामीटर में हो जाता है। इन्फ्लामेशन में कॉज आईसीपी, इन्फ्लामेशन जो होता है वो आईसीपी कॉज करता है।
C S F flow in subarachnoid space और जो सी एस एफ होता है हमारे सबआर्केनॉइड स्पेस में फ्लो करता है। सी एस एफ क्लाउडीनेस और इन्फेक्टेड और सी एस एफ जो है धुंधला और मतलब इन्फेक्टेड हो जाता है। सी एस एफ सेल जो काउंट होती है इंक्रीज हो जाती है। और अब हम टाइप्स देखेंगे मेनिनजाइटिस के तो वो है bacterial meningitis, viral meningitis, fungal meningitis, parasitic meningitis, hospital acquired post cranio craniotomy meningitis and neoplastic meningitis. Neoplastic meningitis neoplastic meningitis जिसको हम ल्यूकेमिक मेनिनजाइटिस भी बोलते हैं, इसमें जो ल्यूकोसाइट काउंट होता है वो इंक्रीज हो जाता है। और अब हम देखेंगे मेनिनजाइटिस का साइन और symptom. Severe headache, stiffness of neck, neck में मतलब स्टिफनेस हो जाती है, इरिटेबिलिटी होती है, malaise, restlessness, nausea, vomiting. Disorientation, disorientation का मतलब होता है कि जो मेनिनजाइटिस जिस जिसको होती है वो पेशेंट जो होता है उसको प्लेस, पर्सन और टाइम के बारे में नॉलेज नहीं रहता है। हाई ग्रेड फीवर और tachycardia, tachypnoea, seizure, coma, sleeplessness, photophobia, phonophobia, fear to loud voice, मतलब अगर हम तेज़ आवाज़ में बोलते हैं तो पेशेंट को डर लगने लगता है। अल्टर्ड मेंटल स्टेटस, कन्फ्यूज़न। और अब हम देखेंगे डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन, इसमें कैसे हम पता कर सकते हैं बाई पॉजिटिव साइन। जो कर्निग साइन होता है या ब्रुडिस्की साइन होता है वो अगर पॉजिटिव आता है तो उससे हम पता कर सकते हैं कि जो पेशेंट है उसको मेनिनजाइटिस है। Physical examination, history collection, blood test, CBC, lumbar puncture, blood culture करेंगे और एमआरआई, सीटी स्कैन करेंगे। और हम देखेंगे कि जो मेनिनजाइटिस है उसकी उसकी वजह से कौन कौन से कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। तो इंक्रीज आईसीपी में cause severe visual losses, cerebral oedema, tissue damage. इसमें क्या होता है कि आईसीपी जो है इंक्रीज हो जाने की वजह से हमारा जो विजुअल कैपेसिटी है वो लॉस हो जाती है और सेरिब्रल एडीमा हो जाता है और टिश्यू डैमेज हो जाता है। एंड then अब हम देखेंगे मेडिकल मैनेजमेंट, जिसमें हम एंटी माइक्रोबियल थेरेपी देंगे पेशेंट को, सेफ्ट्रियाक्सोन एंड सेफोटैक्सिम। एंटीबायोटिक देंगे penicillin G, ampicillin and amoxicillin और एंटीवायरल ड्रग देंगे इफ़ वायरल इन्फेक्शन. अगर मतलब पेशेंट को जो है वायरल मेनिनजाइटिस हुआ है तो हम उसको आसाइक्लोविर देंगे। आसाइक्लोविर जो कि ड्रग ऑफ चॉइस है antiviral meningitis, sorry viral meningitis का। सिम्टोमेटिक ड्रग मतलब जो पेशेंट का सिम्टम्स हम सिम्टम्स को देखकर उसे हम ड्रग प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि एंटीबायोटिक अगर पेशेंट को फीवर है तो हम उसके लिए एंटीबायोटिक देंगे। एनाल्जेसिक अगर पेशेंट को हेडेक हो रहा है तो उसमें हम एनाल्जेसिक देंगे। एंटीमेटिक पेशेंट को वोमिटिंग हो रही है उसके लिए हम एंटीमेटिक देंगे। एंटी सीजर पेशेंट को मेनिनजाइटिस में सीजर आ रहा है तो उसके लिए हम एंटी सीजर देंगे या एंटी कन्वल्सेंट देंगे। Anti inflammatory agent dexamethasone. Nursing management, management of shock by IV therapy, मतलब पेशेंट को हम इंट्रावेनस फ्लूइड देंगे ताकि पेशेंट को जो है शॉक वाली कंडीशन ना हो। Management of airway by O two administration, हम पेशेंट को ऑक्सीजन एडमिनिस्टर करेंगे।
एंड then क्या है, जो इन्फेक्शन पेशेंट को हुआ उसको हम एलिमिनेट करेंगे एंटी माइक्रोबियल थेरेपी के थ्रू और provide supportive care to the patient. हम जो पेशेंट है उसको सपोर्टिव केयर प्रोवाइड करेंगे। टू कंट्रोल बॉडी टेम्परेचर, क्या होता है कि जो Meningitis होती है उसमें बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज होता है, इसलिए हम पेशेंट का जो टेम्परेचर है बॉडी का वो हम कंट्रोल करके रखेंगे। मॉनिटर रेगुलर वाइटल साइन, और हम पेशेंट का मॉनिटर करेंगे वाइटल साइन। और maintain personal hygiene of patient, patient का जो पर्सनल हाइजीन है उसको हम मेंटेन करके रखेंगे। Provide comfort and rest, patient को हम।